Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोग बैक्टीरिया के बारे में स्टडी करेंगे। तो चलिए हम लोग बैक्टीरिया के बारे में स्टडी कर लेते हैं। इसकी खोज किसने किया और इसके जनरल करेक्टर्स के बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है, एंटोनी वान लीवेनहाक ने सोलह सौ तिरासी में सबसे पहले rain water, sewage water, saliva से एंड टूथ स्कम से बैक्टीरिया ऑब्जर्व किया। एंटोनी वान लीवेनहाक ने सोलह सौ तिरासी में सबसे पहले rain water, sewage water, saliva से एंड टूथ स्कम से बैक्टीरिया को ऑब्जर्व किया था। तो इन्होंने बैक्टीरिया को स्मॉल या टीनी एनिमलक्यूल नाम दिया था। एंटोनी वान लीवेनहाक ने बैक्टीरिया को स्मॉल या टीनी एनिमलक्यूल नाम दिया था। एरेनबर्ग ने बैक्टीरिया को टर्म दिया था। The term bacteria was given by Ehrenberg. Ehrenberg ने बैक्टीरिया का टर्म दिया था और जो सन अठारह सौ उनतीस में। नेक्स्ट पॉइंट है, लीनियस ने बैक्टीरिया को वर्मिस कहा था। बैक्टीरियम को, बैक्टीरिया को लीनियस ने वर्मिस कहा था। नेक्स्ट पॉइंट है, नागेली ने बैक्टीरिया का क्लासिफिकेशन साइजोमाइसिटीज के अंतर्गत किया। नागेली साइंटिस्ट ने बैक्टीरिया का क्लासिफिकेशन साइजोमाइसिटीज के अंतर्गत किया। नेक्स्ट पॉइंट है, लुइस पाश्चर, लुइस पाश्चर नामक साइंटिस्ट ने जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज दिया था। लुइस पाश्चर नामक साइंटिस्ट ने जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज दिए थे। इस थ्योरी के द्वारा यह बताया गया कि प्लांट्स एंड एनिमल्स में बैक्टीरिया के द्वारा डिजीज कॉज्ड होती है। इस थ्योरी के द्वारा यह बताया गया कि प्लांट्स और एनिमल्स में बैक्टीरिया के द्वारा रोग होता है, डिजीज का कारण होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, रॉबर्ट कोच, रॉबर्ट कोच ने बैक्टीरिया का कल्चर किया था। रॉबर्ट कोच जो साइंटिस्ट थे वो बैक्टीरिया का कल्चर किए थे। नेक्स्ट पॉइंट है, जॉन लिस्टर नामक साइंटिस्ट ने सबसे पहले एंटीसेप्टिक सर्जरी में कार्बोलिक एसिड का यूज करके स्टार्ट किया था। जॉन लिस्टर जो साइंटिस्ट थे उन्होंने सबसे पहले एंटीसेप्टिक सर्जरी में कार्बोलिक एसिड का यूज करके स्टार्ट किया था। नेक्स्ट पॉइंट है, बैक्टीरिया के स्टडी को बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। बैक्टीरिया के स्टडी को बैक्टीरियोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, एंटोनी वान लीवेनहाक को फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। एंटोनी वान लीवेनहाक साइंटिस्ट को फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, bacteria and BGA blue green algae को लोअर प्रोटिस्ट में सम्मिलित किया जाता है। बैक्टीरिया और ब्लू ग्रीन एल्गी को लोअर प्रोटिस्ट में सम्मिलित किया जाता है।
चलिए अब हम लोग बैक्टीरिया के जनरल करेक्टर्स के बारे में स्टडी कर लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है बैक्टीरिया आर प्रोकैरियोट्स, क्योंकि बैक्टीरिया में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अब्सेंट होती है। बैक्टीरिया प्रोकैरियोट्स होते हैं क्योंकि बैक्टीरिया में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अब्सेंट होती है। नेक्स्ट पॉइंट है बैक्टीरिया में mode of nutrition heterotrophs nature का होता है। बैक्टीरिया में जो न्यूट्रिशन का मोड होता है वो हेटेरोट्रॉफ्स नेचर का होता है। नेक्स्ट पॉइंट है बैक्टीरिया यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट्स होते हैं। बैक्टीरिया यूनिसेलुलर एक कोश के प्रोकैरियोट्स होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है bacteria microscopic primitive micro organism है। जो बैक्टीरिया है वो माइक्रोस्कोपिक प्रिमिटिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है। नेक्स्ट पॉइंट है बैक्टीरिया में अनडेवलप्ड या प्रिमिटिव न्यूक्लियस पाया जाता है। बैक्टीरिया में अनडेवलप्ड या प्रिमिटिव न्यूक्लियस पाया जाता है क्योंकि न्यूक्लियस की न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अब्सेंट होती है, क्योंकि न्यूक्लियस की जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है वो अब्सेंट होती है। नेक्स्ट पॉइंट है but bacteria nuclear material cell के सेंटर में प्रेजेंट होता है which is not surrounded by any membrane. लेकिन बैक्टीरिया का जो न्यूक्लियर मटेरियल होता है वो सेल के सेंटर में प्रेजेंट होता है, वो नॉट सराउंडेड होता है बाई एनी मेम्ब्रेन के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट है इसलिए बैक्टीरिया के इस प्रिमिटिव टाइप न्यूक्लियस को न्यूक्लियाइड या जीनोफोर या इंसिपिएंट न्यूक्लियस कहते हैं। इसलिए बैक्टीरिया के इस प्रिमिटिव टाइप न्यूक्लियस को न्यूक्लियाइड या जीनोफोर या इंसिपिएंट न्यूक्लियस कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है bacteria have both nucleic acid RNA and DNA but without histone protein. Bacteria में दो न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, आरएनए और डीएनए, लेकिन वो विदाउट हिस्टोन प्रोटीन के होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है बैक्टीरिया सिंगल सर्कुलर डीएनए पाए जाते हैं। बैक्टीरिया में सिंगल सर्कुलर डीएनए पाया जाता है। बैक्टीरिया में मेजर सेल डिवीजन जैसे माइटोसिस एंड मियोसिस अब्सेंट होती है। बैक्टीरिया में मेजर सेल डिवीजन कोशिका विभाजन जैसे माइटोसिस एंड मियोसिस अब्सेंट होता है, बट बैसिलस मेगाथीरियम में माइटोसिस प्रेजेंट होती है। बट बैसिलस मेगाथीरियम में माइटोसिस सेल डिवीजन प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट पॉइंट है mode of nutrition in bacteria is heterotrophs, जो कि विविध पोषी होता है। जो न्यूट्रिशन का मोड होता है बैक्टीरिया में वो हेटेरोट्रॉफ्स होता है, विविध पोषी होते हैं। एग्जाम्पल है पैरासाइट्स, सेप्रोफिटिक, सिम्बायोटिक, कीमो ऑटोट्रॉफिक होता है। नेक्स्ट पॉइंट है बैक्टीरिया में सेल वाल बनी होती है।
बैक्टीरिया में सेल वाल पाया जाता है। सेल वाला बैक्टीरिया शुगर डेरिवेटिव्स की बनी होती है। बैक्टीरिया की जो सेल वाल है वो शुगर डेरिवेटिव्स की बनी होती है, जिसमें पाया जाता है N A G N acetyl glucosamine पाया जाता है। और N A M N acetyl muramic acid पाया जाता है। इसमें N A G N acetyl glucosamine और N A M N acetyl muramic acid पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, इसके अलावा alpha alanine, D alanine, glutamic acid, di aminopimelic acid पाया जाता है। इसके अलावा इसमें alpha alanine, D alanine, glutamic acid, di aminopimelic acid पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, सेल वाला bacteria is made up of mucopeptide peptidoglycan. Bacteria का जो सेल वाल है वो बना होता है म्यूकोपेप्टाइड व पेप्टाइडोग्लाइकान का। नेक्स्ट पॉइंट है, बट हायर प्लांट्स की तरह बैक्टीरिया की सेल वाल में सेलुलोज अब्सेंट होता है। बट हायर प्लांट्स की तरह बैक्टीरिया की सेल वाल में सेलुलोज अब्सेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, क्लोरोफिल पिगमेंट्स बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं। जो क्लोरोफिल पिगमेंट होता है वो बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बैक्टीरिया में माइटोकॉन्ड्रिया अब्सेंट होती है। बैक्टीरिया में माइटोकॉन्ड्रिया अब्सेंट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। बट माइटोकॉन्ड्रियल फंक्शन मीसोसोम करता है। जो माइटोकॉन्ड्रियल फंक्शन होता है वो मीसोसोम करता है। सो बैक्टीरिया में रिस्पायरेशन मीसोसोम के द्वारा होता है, इसलिए बैक्टीरिया में रिस्पायरेशन श्वसन मीसोसोम के द्वारा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बैक्टीरिया में endoplasmic reticulum and Golgi apparatus absent होते हैं। बैक्टीरिया में endoplasmic reticulum and Golgi apparatus भी अब्सेंट होते हैं। बैक्टीरिया में राइबोसोम सत्तर एस टाइप का प्रेजेंट होता है। बैक्टीरिया में राइबोसोम सत्तर एस टाइप का पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, most common method of multiplication या रिप्रोडक्शन इज बाइनरी फिजन। जो उसमें मोस्ट कॉमन मेथड होता है मल्टीप्लिकेशन या रिप्रोडक्शन वो बाइनरी फिजन के द्वारा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, true sexual reproduction is absent in bacteria. However, recombination of genetic material occurs by conjugation, transduction and transformation. जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बैक्टीरिया में एब्सेंट होता है, लेकिन जबकि रिकॉम्बिनेशन जेनेटिक मटेरियल का होता है वो कंजुगेशन के द्वारा, ट्रांसडक्शन के द्वारा और ट्रांसफॉर्मेशन के द्वारा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बैक्टीरिया में लोकोमोशन फ्लैजिला के द्वारा होता है। बैक्टीरिया में लोकोमोशन फ्लैजिला कशाभिका के द्वारा होता है।
इसमें एक सिंगल बैक्टीरिया सेल में वन या मोर फ्लैजिला भी पाए जाते हैं। इसमें एक सिंगल बैक्टीरिया सेल में वन या मोर फ्लैजिला पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, flagella eight flagellum protein molecule से मिलकर बनता है। जो कशाभिका होता है वो एट फ्लैजिलम प्रोटीन मॉलिक्यूल से मिलकर बनता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के आउटर सेल वॉल के इंटीरियर साइड पर small hairs like structure pili present होता है। ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के आउटर सेल वॉल के इंटीरियर साइड पर small hair like structure pili present होता है, जिन्हें फिम्ब्री भी कहते हैं। पीली को फिम्ब्री भी कहा जाता है। पीली फिम्ब्रिलिन प्रोटीन की बनी होती है। जो पीली होता है वो फिम्ब्रिलिन प्रोटीन का बना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बैक्टीरिया में chlorophyll A and chlorophyll B absent होता है, बट बैक्टीरिया में क्लोरोबियम क्लोरोफिल या बैक्टीरियल क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। बैक्टीरिया में chlorophyll A and chlorophyll B absent होता है, अनुपस्थित होता है, लेकिन बैक्टीरिया में क्लोरोबियम क्लोरोफिल या बैक्टीरियल क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बैक्टीरिया में क्लोरोप्लास्ट हरित लवक एब्सेंट होता है, बट क्रोमेटोफोर प्रेजेंट होते हैं। बैक्टीरिया में क्लोरोप्लास्ट हरित लवक एब्सेंट होता है, लेकिन क्रोमेटोफोर पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, सो बैक्टीरिया एक ऐसा प्रोकैरियोट्स है जिसमें chlorophyll A and chlorophyll B absent होता है। बैक्टीरिया एक ऐसा प्रोकैरियोट है जिसमें chlorophyll A and chlorophyll B absent होते हैं, अनुपस्थित होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग बैक्टीरिया के जनरल कैरेक्टर्स और उसके बारे में स्टडी कर सकते हैं और नोट्स बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप लोग को वीडियो कैसा लगा और वीडियो पसंद आया हो तो like, share, comment and subscribe कीजिएगा। Thanks everyone.